तो hello friends and welcome to my YouTube channel A R EDUCATIONAL HUB. स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल पे AR EDUCATIONAL HUB में। तो सर देखिए, मेरा बस आप लोगों से एक बहुत ही ज़्यादा हम्बल रिक्वेस्ट है। सर देखिए, आप लोग जैसा कि अभी सिचुएशन चल रहा है लॉकडाउन का और सिचुएशन चल रहा है कोरोना का, तो सर ऐसे समय में आप लोगों को देखिए, आप लोग के लिए ये जो बीमारी है बिल्कुल न्यू नहीं है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि किस तरह से इससे परहेज करना है, किस तरह से आप लोग को स्वस्थ रहना है, किस तरह से क्या यूज करना है और कैसे इस पे अपना ख्याल रखना है, ये आप लोगों को बेहतरीन और अच्छे तरीके से पता है, ठीक है। तो देखिए अभी का सिचुएशन क्या है, कुछ लोग अंधविश्वास की ओर जा रहे हैं, कुछ लोग कहीं जा रहे हैं, कुछ लोग कहीं जा रहे हैं, कुछ का मानना है कि कोरोना है ही नहीं, तो कुछ बिना मास्क के कहीं घूम रहे हैं, कोई बिना कहीं कहीं भी जा रहा है, किन्हीं को कहीं पता भी नहीं है वो कहीं खड़े हैं। देखिए सिचुएशन आपको ही पता है, क्रिटिकल बहुत ज्यादा सिचुएशन हो चुकी है और ऐसे में दिक्कत आपको और मुझे ही होगा, क्योंकि अगर लॉकडाउन लगता है, सिचुएशन खराब होती है, जैसा कि मोदी जी ने कहा कि अभी अगर संपूर्ण लॉकडाउन लगा दिया जाता है तो स्थिति बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम वाली हो जाएगी। मैं देखिए, मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से हूं, आप भी एक मिडिल क्लास फैमिली से होंगे, या फिर हो सकते हैं कोई अमीर फैमिली से होंगे, बट यार देखो, जो हम लोग जिस भी श्रेणी में आते हैं, हमारा जो भी एक कैटेगरी होता है उसके हिसाब से हमारे बाद भी कोई कोई और ऑप्शंस होते हैं यार। देखिए, एक होते हैं अमीर, एक होते हैं मीडियम वर्ग, एक होते हैं थोड़े गरीब, एक होते हैं उनसे ज्यादा गरीब, ठीक है। तो ये नहीं कि अगर हम ठीक है तो बाकी सभी भी ठीक होंगे। अगर जरूरी है कि अगर जब अगर लॉकडाउन लगता है तो मैं अगर स्टेबल हूं तो जरूरी नहीं है कि बाकी लोग भी जो है वो भी स्टेबल रहेंगे। तो देखिए यार, हमें अपने लिए भी नहीं तो दूसरे के लिए भी जरूर सोच के चलना है। अभी के सिचुएशन में क्या है, अगर किन्हीं को भी कोरोना होता है तो वो छुप छुपाए रहते हैं, वो किन्हीं को बताते नहीं है और बिल्कुल बेझिझक सबके सामने घूम रहे होते हैं, जो कि बिल्कुल ही गलत है। क्योंकि देखिए, अगर आपको प्रॉब्लम हुई है तो जाहिर सी बात है आपको ये सोचना चाहिए कि अगर मुझे कुछ हो रहा है तो मैं बिल्कुल बाकियों को ये होने नहीं दूंगा। एक सोल्जर का काम क्या होता है, एक सोल्जर का काम होता है अगर देश में कुछ भी अगर प्रॉब्लम बढ़ रही है तो ऐसा नहीं है कि वो अपना कुछ भी नहीं कर सकता है और सभी को पूरा प्रॉब्लम में डाल दे। तो एक जो सिपाही होता है वो ऐसा नहीं करता है। तो देखिए, अभी जितना भी देश के हमारे लोग हैं वो बिल्कुल बिल्कुल एक योद्धा हैं, चाहे आप हो, चाहे डॉक्टर हो, चाहे पुलिस पुलिस हो, या फिर जो सुरक्षाकर्मी है जो आप लोग को स्वास्थ्य जो प्रदान कर रहे हैं, सारे कोई अभी एक एक आदमी सोल्जर है जो पूरा देश को बचाने में, चाहे मैं हूं चाहे आप हो, सब एवरीथिंग जितने भी लोग हैं सभी एक यहां पर सोल्जर हैं। सभी एक दूसरे को बचाइए। अगर किन्हीं को आप मास्क पहने नहीं देखते हैं तो उनसे गुजारिश कीजिए, उनको समझाइए, उनको बतलाइए उसके बारे में कि सर बहुत जरूरी है मास्क, अभी अभी मास्क पहनना बहुत जरूरी है। यार क्या जरूरत है पुलिस की, क्या जरूरत है प्रशासन की। आप बोलते हो, प्रशासन की बात करते हो कि पुलिस ने कहीं यहाँ पे कड़ी सुरक्षा नहीं की, यहाँ पे पुलिस ने कुछ किया नहीं। अरे बॉस, आप मेरी बात समझिए, आप अगर सही से समझ जाओगे कि हाँ वहां पर क्राउड नहीं करना है, वहां पर क्राउड नहीं करना है, तो जाहिर सी बात है लोग वहां पर भीड़ एकत्रित करेंगे ही नहीं। आपने कहा कि जहां भी पार्टी होती है वहां 50 लोग से ज्यादा एकत्रित नहीं होंगे, तो जाहिर सी बात है अगर 50 लोग हैं तो वहां 50 लोग से अधिक एकत्रित नहीं होंगे।
खुशी की बात है, फ़ंक्शन है, बहुत अच्छी बात है, बट अगर खुशी जहाँ है वहाँ अगर कुछ भी हो जाता है तो फिर आप बताइए वो खुशी गम में बदलने में समय नहीं लगता है बॉस, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग को यहाँ पर अपना ख्याल रखना है, खुद का नहीं सभी का ख्याल रखना है। ऐसा नहीं कि मेरा सामने वाला मास्क बिना पहने खड़ा है मैं चुप हूं, मेरा क्या जाता है सर। नहीं, यहाँ पर आपको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी, अपने देश की सुरक्षा को अपने अंदर लेना पड़ेगा। आपको समझना पड़ेगा कि नहीं, अगर वो मास्क नहीं लगाए हैं तो कोरोना उनको हो सकता है, मुझे हो सकता है, मेरे बगल में कोई खड़ा है उनको हो सकता है। समझाना सबको है, आप सबका कर्तव्य बनता है। मैं भी समझाऊंगा, आप भी समझाओ, आप भी वो आगे आपके समझाएंगे। मेरा बस आप लोगों से वही रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल आप भी एक स्वतंत्र, आप भी एक सेनानी बनिए, आप भी एक ऐसा लीडर बनिए, आप सभी को गाइड कीजिए कि नहीं इससे कोरोना फैल रहा है, आपको ऐसे बचना है, प्रिकॉशंस लीजिए, ना कि इसको फैलाइए। दूसरी बात, जो भी अभी आज के टाइम पे बहुत ज्यादा सर्कुलेट करते हैं फेक न्यूज, तो सर ऐसा नहीं करना है। Because देखिए, अगर आप एक न्यूज सर्कुलेट करते हो, अगर आप एक न्यूज सर्कुलेट करते हो तो वो न्यूज यहां से कितने जनों तक वायरल हो जाता है, ठीक है। ये सर्कुलेट नहीं करना है, बिल्कुल ये सर्कुलेट नहीं करना है। मैं हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज ये सर्कुलेट नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ऐसा कुछ करते हो तो जाहिर सी बात है अफरा तफरी मच जाती है। जैसा कि मैंने आज न्यूज में बहुत बार देखा कि यहां लॉकडाउन लग गया, वहां लॉकडाउन लग गया, जबकि वहां के किसी ने भी इस बात की घोषणा की ही नहीं, तब भी वहां पर लॉकडाउन वाली सिचुएशन आ गई है, ठीक है। तो बिल्कुल सब्र से काम लीजिए, आप हिम्मत से काम लीजिए, डरिए नहीं, बिल्कुल डरिए मत। आप जहां हैं वहां रहें, सुरक्षित रहें। अगर आपसे संभव हो, यथासंभव हो तो आप अपने स्थान पे ही रहें, बिल्कुल भगदड़ ना मचाएं, कहीं भी शांति से रहें, क्योंकि आपके कुछ भी होने से आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपके फैमिली को प्रॉब्लम हो सकती है, बाकी सभी को प्रॉब्लम हो सकती है। ये चेन को ब्रेक करना है, ना कि जोड़ कर रखना है हमें। हमें ये चेन को जो ब्रेक करके रखना है तभी ये सिचुएशन ठीक होगी, वरना अगर लॉकडाउन लगता है तो आप भी जानते हो महामारी से तो नहीं, भुखमरी से जरूर लोग मर जाएंगे। मुझे बहुत दुख होता है, सच बता रहा हूं, मुझे बहुत दुख होता है, मुझे मेरी रूह कांप जाती है जब मैं सोचता हूं कि अगर फिर से लॉकडाउन लग जाता है, फिर से सिचुएशन पहले वाले आ जाती है। आप जरा सोच के देखो, ख्याल करो कि अगर सिचुएशन पहले वाले हो जाती है तो बताइए क्या होगा सर। कितने बच्चे यहाँ बेरोजगार हो जाएंगे, जितने स्टूडेंट हैं वो बेरोजगार हो जाएंगे, किसी की पढ़ाई नहीं हो पाएगी, कोई जॉब के लिए मर रहा है, कोई भूखे मर रहा है, कोई रोड पे सो रहा है। यार बहुत सिचुएशन यहाँ पर क्रिटिकल हो जाएगी। इसलिए मैं बिल्कुल रिक्वेस्ट करता हूं अपने चैनल के माध्यम से, प्लीज अगर आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही होगी, बिल्कुल छोटा हूं आप लोगों से, जो जरूर आप लोग मुझे छोटा समझो, अपना छोटा भाई समझो। ये जो गार्जियन पेरेंट्स देख रहे हैं, मेरा आपसे बस हम्बल रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि बिल्कुल सेफ रहे सर, अपने आप को सेफ रखें, अपने फैमिली को सेफ रखें, अपने बच्चों को सेफ रखें, सभी को समझाएं और सभी को इस जो, जो अपना को जो प्रिकॉशंस दिया गया है, मास्क पहनना, सैनिटाइजर का यूज करना, दूसरों से दूरी बनाकर रखना, प्लीज इसको मेंटेन रखिए सर।
मैं सच बता रहा हूँ, अगर मेंटेन नहीं रखा गया सिचुएशन बहुत बुरी होने वाली है। प्लीज़ आप लोग समझिए, बिल्कुल इसकी कदर कीजिए। ये जो मास्क है इसकी प्लीज़ आप लोग कदर कीजिए, इसको लगा कर रखो ना यार। इसको लगा के रखोगे आप सेफ रहोगे, सैनिटाइजर यूज करोगे आप सेफ रखोगे। मैं प्लीज आप लोग से फिर से हाथ जोड़ रहा हूं, मैं विनती कर रहा हूं, प्लीज आप लोग कोरोना को बचा के रखिए। अगर सिचुएशन क्रिटिकल होती है तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं प्लीज आप लोग कोई भी अगर मुझे देख रहे पा रहे हैं, बड़े हों या फिर छोटे हों या बुजुर्ग हों, जो भी मुझे समझ रहे हैं, प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अभी प्रॉब्लम बढ़ा नहीं है, अभी भी सिचुएशन संभल सकता है। अभी आप विश्वास नहीं करोगे, डॉक्टर भी डर रहे हैं पेशेंट को छूने से पहले, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं जो भगवान है वो आपसे पीछे हट रहा है अभी, तो समझ सकते हो सिचुएशन कितनी क्रिटिकल है। तो इससे आपको मैं बचा सकता हूं, आप खुद को बचा सकते हो, खुद सेफ रखो, बाकियों को सेफ रखो, वरना सिचुएशन बहुत क्रिटिकल हो जाएगी। I hope आपको ये मेरी वीडियो बहुत समझ में आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा यार। बाकी शेयर तो आप करते ही हो मैसेजेस को, इस वीडियो को प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं भी देखता हूँ कितने वीडियो को आप शेयर करते हो, प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ शेयर करो, प्लीज़ प्लीज़ शेयर करो यार, ताकि सभी तक ये बात पहुँचे। मैं सीरियसली बता रहा हूँ, इससे आपको प्रॉब्लम होगा, आपके गार्जियन को प्रॉब्लम होगा, आपके स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होगा, आपके बच्चों को प्रॉब्लम होगा। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ सर प्लीज़ सभी जो हैं वो अपनी बात जरूर रखें, बिल्कुल बिल्कुल एक लीडर की तरह काम करें, एक सोल्जर की तरह काम करें आप लोग, please I request you. Okay, thank you so much.